Good morning students. In EVS today we are going to revise our second oral topic clean and healthy with previous topic myself. ठीक है, तो ये आपके ओरल टॉपिक है। तो क्लीन एंड हेल्दी में फर्स्टली आपको पता होना चाहिए what is clean and what is healthy. Clean क्या होता है? साफ़ सुथरा। हेल्दी क्या होता है? जो आपकी सेहत को हेल्दी करता है। ठीक है, तो आपको मैं दो तरीके से समझाऊंगी कि क्लीन और हेल्दी, ये आपका ओरल टॉपिक। ठीक है, तो देखिए फर्स्टली है read these line and match with picture. देखिए यहाँ पे ना कुछ लाइंस दी हुई हैं। ठीक है, तो ये लाइंस आपको पढ़नी है और देखना है कि ये किससे मैच होती है, किस पिक्चर से मैच होती है। We clean our teeth with, हम अपने दांत किससे साफ करते हैं? यहाँ पे मैंने देखो सोप बनाया हुआ है, ब्रश बनाया हुआ है, टॉवल बनाया हुआ है एंड शैम्पू बनाया हुआ है। ठीक है, तो आपने देखना है कि इसमें से हम अपने टीथ किससे साफ करते हैं, तो आपको उसको मैच करना है। ओके, नेक्स्ट चीज़ देखिए, we wash our hands with, हम अपने हाथ किससे साफ करते हैं? साबुन से करते हैं, ब्रश से करते हैं, टॉवल से करते हैं या फिर शैम्पू से करते हैं। ओके, तो आपको ये देखना है, मैच करना है। नेक्स्ट थर्ड लाइन में देखो, we wash our hair with, हम अपने बाल किससे धोते हैं? शैम्पू से धोते हैं, टॉवल से धोते हैं, ब्रश से धोते हैं या सोप से धोते हैं। ये आपको मैच करना है। फिर फोर्थ लाइन है we dry our hands with, हम अपने हाथ किस चीज़ से सुखाते हैं? जब हम हैंड वॉश करते हैं, गीले हो जाते हैं हमारे हाथ, तो हम किस चीज़ से उसको सुखाते हैं? साबुन से सुखाते हैं, ब्रश से या टॉवल से या फिर हम शैम्पू से। आपको पिक्चर्स मैच करनी है। ठीक है, ये आपका ओरल है, वैसे ये बुक में है आपके, और आपको पता होना चाहिए कि आप किस चीज़ से क्लीन हो और किस चीज़ से हेल्दी हो। नेक्स्ट देखिए, अब मैंने यहाँ पे कुछ फूड आइटम्स बनाई हुई हैं, ठीक है, जिसे हम खाते हैं। इनमें से आपको क्या करना है, आपको पता होना चाहिए कौन सी चीज़ हमारे लिए हेल्दी है और कौन सी हमारे लिए हेल्दी नहीं है। देखिए, tick things which are healthy. अब यहाँ पे कोला बना हुआ है, कोक पीते हो आप, कोल्ड ड्रिंक्स पीते हो, आपको देखना है वो हेल्दी होती है कि नहीं। यहाँ पे मैंने मिल्क, मिल्क लगाया हुआ है, मिल्क के साथ बॉक्स बना हुआ है। फ्रूट्स हैं, फ्रूट्स देखो आप हेल्दी होते हैं, अगर हेल्दी होते हैं तो यहाँ पे टिक करेंगे, अगर नहीं होते तो आप उसे क्रॉस कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए फूड जो मम्मा आपका खाना बनाती है वो दिया हुआ है, आपको पता होना चाहिए ये हेल्दी है कि नहीं। ये सिर्फ आपके ओरल आपको लर्न होना चाहिए। और यहाँ पे समोसा भी बना हुआ है, समोसा हेल्दी होता है या नहीं आपको पता होना चाहिए, तो आपने उसको टिक या क्रॉस कर देना है। ठीक है, ये तो हो गया हमारा क्लीन एंड हेल्दी।
और फिर हम my self oral भी करेंगे। ठीक है, तो my self में हमारी फर्स्ट लाइन क्या थी? My name is. सबसे फर्स्ट लाइन हमारी my name is. Second line थी I am a boy और गर्ल। ठीक है, तो सेकंड लाइन में आपको क्या बताना है, आप बॉय हैं या गर्ल हैं। और third line I am five years या सिक्स ईयर्स, जितने भी ईयर्स के आप हैं, I am five years old. Okay, next I read in U K G class, आपकी क्लास आपको पता होनी चाहिए। फिर स्कूल का नाम, the name of my school is the Century School. Last line आपने बतानी है I live in, कहाँ रहते हो आप, जहाँ भी रहते हैं, I live in Gharaunda, I live in Karnal, वो आपको बताना है। ओके, तो ये आपके दोनों ओरल टॉपिक है जो आपको लर्न करने हैं। Okay, thank you.